Hello my dear friends, मैं Praveen Kumar PK sir chemistry lecturer आप सभी का apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, हम बात कर रहे थे लास्ट जो क्लास है वहां से हमने नया चैप्टर पी ब्लॉक आपका स्टार्ट कर दिया था, जिसका बिल्कुल जनरल इंट्रोडक्शन जो आपका इलेवेंथ बेस था, जो आपके पास में ट्वेल्थ में आने के लिए जैसे आप उसको स्टार्ट करेंगे, जिसके लिए आपके जो बेसिक चीज़ें हैं उनको अपन ने वहाँ पे डिस्कस किया था। तो दोस्तों फटाफट अभी चैप्टर जो है मेनली जो ट्वेल्थ का पोर्शन है आज स्टार्ट होने वाला है इस क्लास में, तो इसलिए आप लोग इंपॉर्टेंट क्लास है। और देखिए स्टार्टिंग से जितने भी जो भी आपके साथी, जो भी आपके दोस्त, सब लोग जब आप लोग साथ में जुड़ेंगे तो स्टार्टिंग से अगर आप किसी भी लेसन को पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आप लोग जानते हैं दोस्तों वो आपका हंड्रेड वन हंड्रेड परसेंट आपके पास में कंप्लीट एक सिस्टमेटिक तरीके से आपके दिमाग में बिल्कुल प्रिंट हो जाएगा। इसलिए आप लोग चाहते हैं कि बहुत साउंड हो जाए आपका पी ब्लॉक और आप लोग ट्वेल्थ क्लास के अकॉर्डिंग जो आप पी ब्लॉक देखना चाह रहे हैं तो इसका मेनली जो है डिस्कशन जो है आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। इसलिए आप सेशन को लाइक कर दीजिए और फटाफट सभी को शेयर कर दीजिए जिससे अपन स्टार्ट कर सकें। ओके, देखिएगा यहाँ पर पी ब्लॉक में लास्ट जो अपन जनरल इंट्रोडक्शन की बात कर रहे थे, उस जनरल इंट्रोडक्शन में दोस्तों अपन ने वहां पे इनर्ट पेयर इफेक्ट की बात चल रही थी। इनर्ट पेयर इफेक्ट जो है, जो एस बॉन्ड जो आपके पास एस इलेक्ट्रॉन है वो पूरा जो पेयर है एन एस टू वो बॉन्डिंग में वहाँ इन्वॉल्व नहीं होता, that is वो पूरा पार्ट जो इन्वॉल्व नहीं हो रहा, दैट मीन्स इनर्ट है। तो इनर्ट पेयर इफेक्ट था आपके पास में। ग्रुप थर्टीन में मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं, एक बार मैं ग्रुप फोर्टीन और उस पर एक क्वेश्चन और देन अपन फिफ्टीन ग्रुप से जो अपना चैप्टर स्टार्ट होगा वहां से कर देंगे। तब तक सब लोग भी आ जाएंगे, सभी को बुला लीजिएगा फटाफट। पाँच मिनट का जो इनर्ट पेयर इफेक्ट है मैं उसको यहाँ पे एक बार इंपॉर्टेंट है इसलिए देख लीजिएगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट। ओके, ये आपका इनर्ट पेयर जो इफेक्ट अपने चल रहा था दोस्तों उसी के बारे में बात करते हैं। ओके, फटाफट सभी को शेयर कर दीजिएगा यार, इंपॉर्टेंट लेसन है। ओके, हाँ देखिएगा यहाँ पे अपन बात करें दोस्तों तो इनर्ट पेयर इफेक्ट जो है ग्रुप फोर्टीन में अपन देखना चाहेंगे, क्योंकि थर्टीन में अपन लोग देख चुके हैं, तो मैं ग्रुप फोर्टीन में लेकर के चलना चाहूँगा आपको। और आप ग्रुप फोर्टीन भी बहुत अच्छे से आप लोग जानते हैं, आप लोगों को ध्यान भी है दोस्तों क्या था आपके पास में ग्रुप फोर्टीन। देखिएगा आपके पास में है, यहाँ पे प्रेजेंट होता है, इसमें आपके पास में कार्बन कहे सीता जी सुनो प्रभु, राइट, कहे सीता जी सुनो प्रभु, सिक्स नंबर है एटॉमिक नंबर, यहाँ आपके पास फोर्टीन था, यहाँ आपके पास थर्टी टू है, फिफ्टी नंबर था, ओके, और दोस्तों आपके पास में एटी टू नंबर था, राइट, क्लियर है। और देखिए दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आप लोग देख चुके हैं। मैं इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताना चाहूँ तो आप लोग कहेंगे सर ज़रूरत ही नहीं है, हम लोग पहले से ऑलरेडी हम लोगों को आता है, फिर भी मैं बता देता हूँ यार, ये लीजिए one S two, two S two, two P two, right, okay, one S two, two P two, sorry two S two, One s two, two s two, clear, two p six, three s two और आपका हो जाएगा three p two, right, clear. One s two, two s two, two p six, three s two, three p six, okay, right, four s two, three d ten, four p two, clear, okay. दोस्तों देखिए यहां आप कहेंगे one s two, two s two, two p जो है आपके पास में यहाँ पे ये हो जाएगा two p six, three s two, three p six, four s two, three d ten, four p six, okay, four p six हो गया आपके पास में, ओके। अब आपके पास हो जाएगा देखिएगा यहाँ पे five s two, four d ten और आपका हो गया यहाँ पे दोस्तों five p two, right, clear. देखिएगा यहाँ तक आपके पास में थर्टी टू और फोर यहाँ पे आपके हो गए। देखिएगा ये जो आपके पास में थर्टी सिक्स के लिए हो गया, थर्टी एट हो गया और ये आपके पास में हो गया, अ, फोर्टी एट और ये आपका फिफ्टी कंप्लीट आप लोग देख पाएंगे। तो देखिएगा यहाँ अगर अपन बात करें तो one s two, two s two और ये पैटर्न जो है एस पी, फिर सर ये पहले one s, two s, three s हमें याद नहीं रह रहा कैस, किस तरह से क्या आ पाएगा, फोर एस पहले आएगा, फोर पी, तो इसके लिए ट्रिक दे रखी है, आप लोग देख के आए होंगे आज तो आप सब लोग लास्ट लेक्चर को, और मैंने उसमें भी आपको ये बताया था लास्ट लेक्चर में तो अपन ने एन प्लस एन रूल से आपको बताया था, लेकिन एक पहले यूट्यूब चैनल पे अपने पास में आपके पास एक लेक्चर अवेलेबल है जिसके अंदर दोस्तों आपके पास में सलमान सोनाक्षी दबंग थ्री मूवी जो आप लोग देख लेंगे ना एक बार, उसको कभी ज़िंदगी में आप ये नहीं भूलेंगे कि आप कॉन्फ़िगरेशन को किस तरह से लिख सकते हैं। बहुत ही ईजी वे में उसमें एक्सप्लेन किया हुआ है, बिल्कुल शॉर्ट टेन टू फिफ्टीन मिनट में आपका कंप्लीट हो जाएगा, तो आप लोग देख लीजिएगा उसको, ओके। और आपके पास में है two p six, three s two, three p six, right, four p यहाँ पे आपका हो गया four s two, three d ten, four p six, five s two, four d ten, five p six, okay, आपके पास में हो गया फाइव पी सिक्स, क्लियर दोस्तों। देन अगेन आपके पास हो जाएगा देखिएगा यहाँ पे six s two, four f fourteen, five d ten और सिक्स पी टू, राइट, क्लियर है। देखिएगा, देखिएगा इस यहाँ पे बात करें तो आपको देखिएगा इसमें आपको जो वैलेंस सेल है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं, two two four electron, that is plus four oxidation number हो गया। क्लियर हो गया। यहाँ जो है आपके पास में ये जो है कितना है, फोर इलेक्ट्रॉन, दैट इज ये भी आपका कितना हो गया, प्लस फोर ऑक्सीडेशन नंबर हो गया। ओके, देखिए दोस्तों ये जो है आपके पास में है, ये आपके पास में टू इलेक्ट्रॉन है आपके पास यहाँ पे, तो ये आपके पास प्लस टू हो गया। क्लियर है, ओके। और दोस्तों ये आपके पास में देखिएगा ये आपका टू इलेक्ट्रॉन आपके पास में है, ये आपके पास में प्लस टू हो गया फाइव पी टू पे। ओके, क्लियर है। और यहाँ भी अगर अपन देखना चाहें तो आपको टू ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पे नजर आ रहे हैं, दैट इज ये भी आपका प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर हो गया। क्लियर है। देखिए यहाँ पे दोस्तों देखना चाहेंगे आप लोग कि ये जो है आपके पास में एनएस, जो आपका एनएस इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये पूरा इनर्ट के फॉर्म में है, ये पार्टिसिपेट ही नहीं कर पा रहा है बॉन्ड फॉर्मेशन में। ओके, तो बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहा ये एन माइनस वन डी जो ऑर्बिट है इनकी प्रेजेंस के कारण। ठीक है, ये जो है एनएस, यहाँ पे अपन कहेंगे NS electron does not take in bonding, bond formation due to inert pair effect, या फिर यहाँ पे अपन कह सकते हैं due to N minus one D, due to presence of N minus one D orbit. Okay, देखिएगा यहाँ पे ड्यू टू अपन ने लिख दिया due to presence of N minus one D orbit, इसके प्रेजेंस से। ओके, तो दोस्तों ये जो इफेक्ट है इसी को ही हम क्या कहेंगे, ये जो इफेक्ट है आपका ये ही आपका क्या कहलाएगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट होगा। तो यहाँ आप लोग देख पा रहे हैं कि ये जो है यहाँ पे इनर्ट फॉर्म में है, ये भी, अ, पार्ट नहीं कर रहा है, अ, ये भी आपके पास बॉन्डिंग का पार्ट नहीं है। तो ये जो आपके पास में पूरा जो पेयर है वो इनर्ट फॉर्म में है, दैट इज इसको अपन कहेंगे, दैट मीन्स हो गया आपका inert pair effect. This effect is known as inert pair effect. इससे क्या होता है, ऑक्सीडेशन नंबर अपर जो है हाई रहता है, नीचे की तरफ अपन पॉजिटिव में अगर देखना चाहें तो ये लोअर आपका यहाँ पे मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे प्लस वन और वो ऊपर आपको प्लस फोर तक देखने को मिल रहा है। ऐसे ही सिमिलरली थर्टीन फिफ्टीन अपन देख पाएंगे। और दोस्तों देखिएगा ये जो आपके पास में है लोअर जो ऑक्सीडेशन जो स्टेट है ये आपका मोर स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये वाली प्लस टू ही है, ये आपके पास में मोर स्टेबल है।
Okay, oxidation number clear हो गया। ओके दोस्तों देखिए यहाँ पे इसी ग्रुप से क्वेश्चन देखिएगा, क्या क्वेश्चन आपको आपने पहले भी इलेवेंथ में भी आपने देखा होगा क्वेश्चन को, इस तरह से क्वेश्चन आ गया। जैसे P B I four, P B I four जो है ये अगर नेचर में बात करें, इसके अकरेंस को देखें तो ये नहीं पाया जाता है, है नॉट फाउंड इन नेचर की अगर अपन बात करें नॉर्मली तो देखिएगा पी बी आई फोर नहीं है, क्योंकि पी बी आई फोर क्यों नहीं है देखिएगा ये जो है ये नेचर में फाउंड नहीं होता, क्योंकि दोस्तों देखिएगा यहाँ पे P B plus four form में है और यहाँ आई फोर आई आपका हो गया माइनस, राइट। तो ये जो है ये अपन ने कह दिया नॉट फाउंड। ओके, लेकिन दोस्तों इसी के केस में अगर अपन देखना चाहे पी बी आई टू की केस की बात करें, जबकि पी बी आई टू जो है ये फाउंड या occur in nature. Okay, because इसमें जो आपके पास में है दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे जो आपका पीबी है वो प्लस टू फेज में प्रेजेंट है, तो यहाँ आपका टू आई माइनस हो गया। ओके, देख पा रहे हैं आप लोग। तो देखिएगा यहाँ ये जो पीबी है ये आपके प्लस फोर में है और पीबी के लिए देख पा रहे हैं आप प्लस टू जो है स्टेबल है, प्लस फोर नहीं होता, राइट। तो ये जो है यहाँ पे अनस्टेबल, ये अनस्टेबल आपके पास में ऑक्सीडेशन है, अनस्टेबल फॉर्म में है, और ये अपन कह सकते हैं मोर स्टेबल है। तो ये फटाफट जो है इसमें कन्वर्ट होने की कोशिश करता है। ओके, तो ये इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ पे अपन ये भी कह सकते हैं कि ये इजीली इसी में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। ओके, तो ये इस तरह का एक क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। कुछ रिएक्शंस होती है आपके पास में जिसमें आपको ऑक्सीडेशन स्टेट जो आपके पास में है प्लस टू, या जो जैसे आपके पास ग्रुप थर्टीन में प्लस थ्री अपर में था, नीचे आपके प्लस वन था डाउन में, तो इस तरह से इस क्वेश्चन उस पर भी बन सकता है कि कौन सी रिएक्शन पॉसिबल है कौन सी नहीं है। तो आप ऑक्सीडेशन नंबर से देख के आप बता सकते हैं कि आपका अगर स्टेबल है वहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर तो देन वो पॉसिबल होगा आपके पास में, और आपका स्टेबल ऑक्सीडेशन नंबर नहीं है तो वो रिएक्शन जो है आपके पास में पॉसिबल नहीं है। ओके, क्लियर। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे अपन बात करें, अब अपना जो इनर्ट पेयर इफेक्ट है ये अपन कंप्लीट देख चुके हैं। ग्रुप 15 की आप बात करेंगे तो यहाँ थ्री थ्री वन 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 हो जाए, सॉरी थ्री थ्री आपके पास में देखिएगा, और ये आपके पास में थ्री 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 रहेगा, टू पी थ्री आपके पास three P three, four P three, five P three और ये आपका हो जाएगा सिक्स पी थ्री। ग्रुप फिफ्टीन की बात कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ फाइव फाइव और यहाँ आपके पास में थ्री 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 रहेगा। तो इस तरह से अपन ने कहा था कि आपको याद होगा इनर्ट पेयर लास्ट जब क्लास में कि थर्टीन के लिए थ्री वन, ऐसे फोर्टीन में फोर और टू आपके पास में, फिफ्टीन में फाइव थ्री, इस तरह से आपके पास में ऑक्सीडेशन में वेरिएशन आ जाता है इनर्ट पेयर इफेक्ट की प्रेजेंस के कारण। ओके, क्लियर हो गया। अब हम हमारा जो चैप्टर है उस पर मेन पोर्शन पे आ रहे हैं। सभी को आपने शेयर कर दिया होगा, लाइक कर दिया होगा दोस्तों।
ओके, स्टार्ट करें। Are you ready guys? Proper full energetic, आंख नाक कान अच्छे से खोल लो, ईयर पिक वगैरह अच्छे से बिल्कुल लीड वीड अच्छे से सेट कर लीजिएगा प्रॉपर। ओके, क्योंकि group 15 से जो आपका ट्वेल्थ क्लास में थर्टीन फोर्टीन ग्रुप जो है वो आपका इलेवंथ क्लास के अंदर हम पढ़ चुके हैं पहले ही। ओके, उसका जनरल इंट्रोडक्शन मैंने यहाँ करवा दिया आपको, थोड़ी बहुत इलेवंथ की बातें याद आ गई हैं आपको। ओके, अब हम group 15 जो आपका ट्वेल्थ क्लास में है वहां से इसको स्टार्ट कर रहे हैं, group 15 से पी ब्लॉक को। ओके, रेडी करें स्टार्ट गाइस? गुड। देखिएगा दोस्तों, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे group 15 से। ओके, ये ले लीजिएगा, आपका है group 15, group 15 है, टेंथ ग्रुप है जो आपके पास में है। ओके, यहाँ से हमने इसको स्टार्ट किया है। और दोस्तों आप लोग जानते हैं इसको हम नाइट्रोजन, ओके, नाइट्रोजन फैमिली कह सकते हैं। ये आपके पास में नाइट्रोजन फैमिली है। और दोस्तों देखिएगा, इसी को हम निक्टोजन भी कहते हैं, निकोजन भी बोलते हैं इनको। ओके, ये निक्टोजन्स भी हैं आपके पास में। पी साइलेंट रहता है यहाँ पे कि ये जो निकोजन है इसका नाइट्रोजन जो है इसका मीन यहाँ पे है, ये चॉकिंग एलिमेंट्स हैं। नाइट्रोजन जो है ना इसमें, ये क्या है दोस्तों, चॉकिंग एलिमेंट्स हैं, इसलिए इसको निक्टोजन बोलते हैं क्योंकि ये चॉकिंग एलिमेंट है। देखिएगा, चॉकिंग एलिमेंट। ओके, क्लियर है। Group 15 के बारे में बात करेंगे दोस्तों। यहाँ से आपका ट्वेल्थ क्लास का जो चैप्टर है पी ब्लॉक नाइट्रोजन फैमिली, जो निक्टोजन या निकोजन आपके पास में है, यहाँ से आपका चैप्टर जो है मेनली स्टार्ट होता है दोस्तों। तो यहाँ हम बात करेंगे अभी इन एलिमेंट्स के बारे में, राइट? क्लियर करें स्टार्ट दोस्तों? ओके, देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे हम बात करें तो इसके केसेस में सबसे फर्स्ट जो आपका पॉइंट है, लीजिएगा कौन कौन से एलिमेंट आते हैं दोस्तों इसमें, देखिएगा इनको मेंशन कर दीजिए आप कौन कौन से एलिमेंट हैं आपके पास में यहाँ पे। देखिएगा दोस्तों, आपके पास में है नाइट्रोजन होता है, राइट, आपके पास में फॉस्फोरस है, आपके पास में आर्सेनिक है, आपके पास में बिस, देखिएगा एस बी है, राइट, ये आपके पास एंटीमनी एस बी हो गया, और आपके पास में लास्ट बिस्मिथ है। क्लियर है? ओके, देखिएगा ट्रिक और ये दोनों चीज़ें आपको पता है दोस्तों। यहाँ पे नेमिंग को लेकर बात करूँ या ट्रिक को लेकर बात करूँ तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। ये आपका नाइट्रोजन हो गया, ओके, ये आपके पास में फॉस्फोरस हो गया, ओके, देखिएगा ये आपके पास में आर्सेनिक हो गया, और दोस्तों ये आपके पास एंटीमनी हो गया। ओके, ये आपके पास में बिस्मिथ हो गया। क्लियर है? ओके, ट्रिक भी आपके पास में प्रेजेंट है, ट्रिक भी आप लोग जानते हैं दोस्तों। देखिएगा नेपाल, इसको मैं हिंदी में मेंशन कर रहा हूँ, उससे कोई टिपिकल नहीं है, क्योंकि अगर इंग्लिश में लेंगे तो मीन चेंज हो जाएंगे, उसके जो है कीवर्ड्स जो हैं ये टर्म चेंज हो जाएंगे, इसलिए। ओके, नेपाल, पाकिस्तान, ओके, क्योंकि इसमें नहीं हो लेकिन कुछ ग्रुप ऐसे हैं जिनमें चेंज हो जाते हैं, इसलिए इसको इसी में रखेंगे। ऑस्ट्रेलिया, ये ट्रिक हो गई सिंबल्स को याद रखने के लिए। नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, सब भिखारी। ओके, क्लियर है? गुड। देखिएगा दोस्तों, ये जो है आपके पास में, यहाँ पे मैं बात करूँ, ये आपके पास में नाइट्रोजन है दोस्तों। इसमें कुछ स्पेशली इसके जो पॉइंट्स हैं उनको हम यहाँ पे हाईलाइट करेंगे। देखिएगा, ये आपके पास में गैस के रूप में है, गैस के फॉर्म में है। आप लोग जानते हैं 78% प्रेजेंट है, ये भी आपको पता है। एनवायरनमेंट में इसका परसेंटेज देखें तो 78% है, ये अदर आप लोग ध्यान रख लेंगे नाइट्रोजन के केस के लिए। दोस्तों ये जो है आपके पास में, ये जो सभी हैं ये आपके पास में, इनकी बात करें तो ये सॉलिड फॉर्म में है, ये सॉलिड्स की फॉर्म में है। ये आपके पास में क्या है, गैसेस की फॉर्म में है, ये सॉलिड फॉर्म में है। 15 जो ग्रुप है उसका डिस्कशन अपन ने स्टार्ट कर दिया है, सबको शेयर आपने कर दिया होगा दोस्तों, भूल मत जाना क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास है, इसलिए आप लोग स्टार्टिंग से ही सबको जोड़ लीजिए जिससे आगे प्रॉब्लम नहीं आए, वो आपको परेशान भी नहीं करें कि यार ये समझाना है वो समझाना है क्या हुआ, तो अभी से बोल दीजिएगा भाई, बाद में किसी को कोई डिस्टर्ब नहीं करे। और अब नया चैप्टर है, बिल्कुल स्टार्टिंग से अपन देख पा रहे हैं इसको। ओके, क्लियर। देखिएगा दोस्तों यहाँ पे ये जो है आपके पास में, ये आप स्टार्टिंग में बात कर चुके हैं कि इसमें मेटल याद होगा लास्ट क्लास में अपन ने येलो, ऑरेंज और स्काई ब्लू कलर से उसको रिप्रेजेंट किया था। मेटल को स्काई ब्लू से, येलो को अपन ने वहाँ आपके पास मेटलॉइड थे और वहाँ पे नॉन मेटल को भी अपन ने रिप्रेजेंट किया। ये मेटल हो गया दोस्तों। ओके, और दोस्तों ये जो है आपके पास में देख पा रहे हैं आप लोग, ये आपके पास में हो गया मेटलॉइड, ये मेटलॉइड्स है। ओके, और दोस्तों ये जो आपके पास में है देखिएगा यहाँ पे ये मेटल्स हो गए, ये आपके पास में है नॉन मेटल।
ये नॉन मेटल में आ गया। ओके, तो मेटल, मेटलॉइड या नॉन मेटल जो है तीनों टाइप के इसमें एलिमेंट्स जो हैं group 15 में प्रेजेंट है आपके पास में। क्लियर दोस्तों, देखिएगा यहाँ पे ये, ये इसके लिए अगर अपन देखना चाहें दोस्तों वैलेंस सेल में इसके, ओके देखिएगा इसके वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन को आप देखना चाहेंगे दोस्तों, यहाँ पे वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन को आप देखना चाहेंगे तो ये आपके पास में है। वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन की बात करें तो दोस्तों आपके पास में है फिर फाइव इलेक्ट्रॉन है, राइट, क्लियर है, फाइव इलेक्ट्रॉन है इनके वैलेंस सेल में। ओके देखिएगा इस तरह से। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट इंपॉर्टेंट देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे अगर अपन देखना चाहें कि इनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन को हो गया अपने पास में। ओके सेकंड देखिएगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, जनरल कॉन्फ़िगरेशन आप इनका देखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो आप लोग जानते हैं दोस्तों क्या रहेगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इनका, ये आपके पास में होगा N S two N P, okay, और देखिएगा दोस्तों ये आपका हो जाएगा N P three, right, clear, N S two N P three. Okay, atomic number की बात करूं तो ये आप लोग पहले से आप लोग जानते हैं इनमें ये सेवन नंबर एटॉमिक है। यहाँ पे ये आपके पास में देखिएगा, ये दोस्तों आपके पास में हो गया देखिएगा फिफ्टीन। ओके, अगर यहाँ पे अपन बात करें ऑर्सेनिक की तो ये आपके पास में देखिएगा ऑर्सेनिक कितने नंबर पे आ जाएगा दोस्तों आपके पास में, ये जो है आपका हो जाएगा थर्टी थ्री। क्लियर है। देखिए दोस्तों अपन ने यहाँ पे ये जो आपके पास में था इसे सही सिमिलरली ये जो आपके पास में है कि सिक्स फोर्टीन थर्टी टू और आपके पास फिफ्टी और ये आपके पास में क्या था एटी टू, तो जस्ट आपको एक एक आगे यहाँ पे इंक्रीज यहाँ पे प्लस करना है। ओके, तो ये फिफ्टी वन और एटी थ्री हो जाएगा, फिफ्टी वन और एटी थ्री हो जाएंगे आपके पास में। ओके, ये हो गया आपके पास में लीजिएगा फिफ्टी वन और ये आपका हो गया एटी थ्री। एटॉमिक नंबर भी अपन ने साथ साथ इसको रिप्रेजेंट कर दिया है। क्लियर है आपके पास में सारे हिस्ट्री। ओके, अब दोस्तों देखिएगा यहाँ से इसमें एक इंपॉर्टेंट जो बोर्ड एग्जाम के लिए क्वेश्चन रहता है, बहुत बार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिला है, फॉर्मूला पूछ लिया जाता है दोस्तों, किसका फॉर्मूला पूछ लिया जाता है आपसे, इंडियन सॉल्ट पीटर। एक आपके पास में देखिएगा यहाँ पे है Indian saltpetre, Indian saltpetre का, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे इंडियन सॉल्ट पीटर जो है क्या होगा। और एक दोस्तों आपके पास में रहता है, देखिएगा यहाँ पे बात करूं मैं आपसे, तो एक आपके पास में रहेगा चिली सॉल्ट पीटर, देखिएगा चिली सॉल्ट पीटर है, ओके, ये आपका चिली सॉल्ट पीटर और इंडियन सॉल्ट पीटर, इसको आपको ध्यान में रखना है। ओके, देखिए दोस्तों इंडियन सॉल्ट पीटर की बात करें तो ये आपका होता है K N O three, potassium nitrate जो आपके पास में है, पोटेशियम नाइट्रेट जो है ये आपका K N O three Indian saltpetre. Important question है दोस्तों, एग्जाम में काफी बार देखने को मिला है क्वेश्चन। इंडियन सॉल्ट पीटर का आपसे यहाँ पे पूछ लिया compound formula. Indian salt Chile saltpetre जो है आपके पास में ये आपका रहता है दोस्तों, देखिएगा यहाँ पे N A N O three, sodium nitrate जो है आपके पास में, ये सोडियम नाइट्रेट हो गया आपके पास में। क्लियर। तो दोस्तों ये आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे कि आपके पास में इंडियन सॉल्ट पीटर और आपने देखा यहाँ पे ये आपके पास में है चिली सॉल्ट पीटर। देखिए इंडियन सॉल्ट पीटर आई, दोस्तों याद रखने के लिए, देखिए दोस्तों सबको ये तो याद रहता है कि के एन ओ थ्री और N A N O three है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसा कहते हैं कि सर हम एग्जाम टाइम में ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि इंडियन में के एन ओ थ्री था या N A N O three था। तो देखिए याद रखने के लिए मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ दोस्तों, क्या इंडियन सॉल्ट पीटर है, दैट इज आप यहाँ पे आई है और आई के जस्ट बाद ए बी सी डी जो आपका अल्फाबेटिक ऑर्डर है उसमें देखिए आई जे, उसमें आई के नजदीक या नियरली कौन सा है के, तो के एन ओ थ्री किसके साथ में आएगा, आई जहां है वहां के वाला आएगा। ओके, तो सेकंड जो चिली बच गया आपके पास में ओ एन से शुरू हो जाएगा, N A N O three. Okay, एक तो सेकंड जो अपने आप रिमेनिंग रह गया वो हो ही जाएगा। ऐसे भी याद रख सकते हो चिली यानी दोस्तों चिली का मीन्स क्या है यहाँ पे मिर्ची से रिलेटेड, मिर्ची एम, एम का यानी एम के नियर यहाँ पे अगर चेक करें तो एन, तो एन ए एन ओ थ्री हो जाएगा। तो इस तरह से आप याद भी रख सकते हैं। ओके, तो ये आपके पास में देखिएगा, ये देखा आपने यहाँ पे, ये आपके पास में था पोटेशियम नाइट्रेट, जिसको अपन ने यहाँ पे पोटेशियम नाइट्रेट है दोस्तों, जिसको अपन ने कहा है यहाँ पे इंडियन सॉल्ट पीटर, और एक आपके पास में था sodium nitrate, okay, sodium nitrate जिसको अपन ने यहाँ पे दोस्तों कहा है आपके पास में N A N O three जो है ये है आपका चिली सॉल्ट पीटर है। क्लियर हो गया। तो देखिएगा ये दोस्तों आपके पास में है जो आपका 15 ग्रुप है, नाइट्रोजन जो फैमिली है, नाइट्रोजन जो आपके पास में चॉकिंग एलिमेंट्स जो है आपके पास में, ये सभी है आपके पास में जिनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ हैं, जिनके लिए अपन ने कुछ फैक्टर्स भी अपन ने यहाँ जनरल चीज़ें भी अपन ने देख ली हैं। अब हम इसमें पॉइंट टू पॉइंट स्टार्ट करेंगे, इनके कैरेक्टर्स क्या-क्या कैरेक्टर हो सकते हैं। पहले देखिएगा कुछ स्पेशल इनकी जो कॉमन प्रॉपर्टीज़ हैं उनको अपन देखेंगे, प्रॉपर्टीज़ में कॉमन प्रॉपर्टी को, देन केमिकल प्रॉपर्टी, ये सब अपन देखेंगे। ओके, तो फिजिकली तो अपन बात कर चुके हैं कि ये आपके पास में गैसेस की फॉर्म में है, जबकि ये आपके पास में क्या है, सॉलिड्स फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा एक अपन छोटा सा और पॉइंट यहाँ पे जनरल इंट्रोडक्शन में आप ध्यान रखना चाहें तो रख सकते हैं। देखिए क्या स्पेशली ये जो नाइट्रोजन है, अगर मैं बात करूं दोस्तों आपसे नाइट्रोजन को लेकर के, तो लीजिएगा देखिएगा पॉइंट क्या है आपके पास में, जो नाइट्रोजन है इसके रिलेटेड कि नाइट्रोजन प्रेजेंस की बात कर रहे हैं। Okay, nitrogen in form of, ठीक है, प्रोटीन, ये प्रोटीन की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, प्रोटीन इन, ओके, देखिएगा प्लांट, प्लांट सेल है या फिर मैं कहूँ एन एनिमल सेल, जो कि एनिमल सेल्स में, ओके, क्लियर है दोस्तों। ये आपके पास में प्लांट या फिर अपन कह सकते हैं एनिमल्स जो सेल है, इनमें प्रोटीन की फॉर्म में प्रेजेंट होता है नाइट्रोजन के लिए। अगर आप लोग देखना चाहें थोड़ा सा, बायो वाले बच्चे तो जानते हैं ये सब चीज़ें, ओके। देखिएगा नेक्स्ट सेकंड पॉइंट अगर देखना चाहें आप किसके रिगार्डिंग दोस्तों, यहाँ पे बात करें किससे, फॉस्फोरस से, तो फॉस्फोरस जो है एपेटाइट फैमिली में प्रेजेंट, इसकी अगर आप प्रेजेंस देखेंगे फॉस्फोरस को लेकर के, तो फॉस्फोरस की अगर मैं प्रेजेंस की बात करूँ यहाँ पे, ओके, देखिएगा दोस्तों ये जो फॉस्फोरस है आपके पास में यहाँ पे, इसकी प्रेजेंस की अगर अपन बात करें ना, यहाँ पे लीजिएगा फॉस्फोरस, अगर आप प्रेजेंस देखना चाहेंगे तो ये एपेटाइट फैमिली से बिलोंग कर रहा है, ओके, ये आपको मोस्टली जो है यहाँ पे एपेटाइट फैमिली की फॉर्म में मिलेगा। तो एपेटाइट क्या है आपके पास में, ओके, जो आपके पास में है एपेटाइट फैमिली, ओके, क्लियर है। एपेटाइट फैमिली देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे बात करें एपेटाइट फैमिली की, तो ये आपके पास में इस तरह से सी ए नाइन, कैल्शियम जो है आपके पास में nine dot P O four, P O four के whole six, okay, dot C A X two, इस फॉर्म में आपको मिलेगा। ओके, इसको देखिएगा थोड़ा सा अपन यहाँ पे इस तरह से स्पेस को मैनेज कर लेते हैं एक बार, जिससे आपके लिए पॉइंट जो है कंप्लीट हो जाए, यहीं की यहीं जनरल जो इंट्रोडक्शन वाला पॉइंट है ये क्लियर हो जाए आपका। ओके, देखिएगा यहाँ पे ये हमने इसको इस तरह से थोड़ा सा आपको स्पेस मिल जाएगा, क्लियर। देखिएगा इस तरह से हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं। डिजिटल का यही फ़ायदा है दोस्तों, आप इसको जब चाहो जैसे एडजस्ट कर सकते हैं आप लोग यहाँ पे। क्लियर हो गया आपके पास में। ओके, देखिएगा ये जो आपके पास एपेटाइट की बात कर रहे हैं ना दोस्तों, क्लियर, ये जो आपके पास में एपेटाइट है, एक सेकंड थोड़ा सा स्पेस यहाँ भी मिल सकता है अपने को, ये भी ले लेते हैं काम में अपन, ये ले लीजिएगा। इसको इस तरह से अपन ने यहाँ पे सेट कर लिया। ओके, क्लियर। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एपेटाइट के लिए जैसे अगर आप फॉर एग्जांपल अगर अपन देखना चाहें कि सर एपेटाइट में किस तरह से, जैसे आपके पास में x जो है यहाँ पे, x का जो मीन है x इक्वल टू आप ले सकते हैं, जैसे F हो सकता है, Cl हो सकता है, OH हो सकता है, इस तरह से आपके पास में हो सकते हैं। क्लियर, x की जगह, राइट, ओके। तो देखिएगा फॉर एग्जांपल अगर आप देखना चाहेंगे यहाँ पे, तो जैसे एग्जांपल अपन ने ले लिया दोस्तों, आपके पास में है C A nine P O four की होल सिक्स, ओके, और दोस्तों ये मैंने कर दिया सी ए एफ टू, तो ये फ्लूरो एपेटाइट हो गया। ओके, क्या हो गया आपके पास में, फ्लूरो एपेटाइट हो गया। तो ये यहाँ अपन कहेंगे ये आपका हो गया फ्लूरो, ओके। देखिएगा ये आपके पास में देखिए किस तरह से अपन यहाँ पे, ओके, थोड़ा सा स्पेस की प्रॉब्लम थी, कोई बात नहीं, ये अपन इसको इस तरह से मैनेज कर लेंगे। एपेटाइट, ओके, ये आपका हो गया फ्लूरो एपेटाइट। क्लियर है, ओके गुड। देखिएगा दोस्तों अगर बात करें हम एंटीमनी, देखिएगा इनको लेकर के, ये जो आपके पास में है आर्सेनिक है, एंटीमनी है, बिस्मिथ है, इनको लेकर के आप देखना चाहेंगे, ये आपके पास में हो गया आर्सेनिक हो गया, ओके ठीक है। तो ये आपके पास जो है आपके पास किसमें प्रेजेंट होगा, ये जो है देखिएगा इसके इसमें भी आप लिख सकते हैं, जैसे ये आपके पास बोन्स में आपको देखने को मिलेगा, कैल्शियम वाला बोन्स में है, ओके। देखिएगा यहाँ पे अपन कह सकते हैं लिविंग सेल में आपको देखने को मिल सकता है, लिविंग सेल, और आपके पास में देखिएगा प्लांट मैटर में हो सकता है, प्लांट मैटर, ये इसकी प्रेजेंस से रिलेटेड चीजें हो गई। क्लियर है दोस्तों, ओके। अब देखिए आर्सेनिक एस बी और ये जो आपके पास में है bismuth are present in sulphide minerals, ये किसमें प्रेजेंट होते हैं, सल्फाइड मिनरल्स में, ओके। दोस्तों यहां अपन कहेंगे are present in sulphide minerals, sulphide minerals, okay clear. तो दोस्तों ये था आपके पास में एक इससे रिलेटेड जो आपका group 15 है। देखिए आपको केवल समझना है दोस्तों, नोट्स वोट्स पे ध्यान देना, एज इट इज आपको ऐसा कैसा मिलेगा, आप लोग यार बिल्कुल आपके पास ही रहेगा ये, ओके, एज इट इज इसी फॉर्म में। देखिए बिल्कुल आपको कहीं भी कुछ भी इसमें इफ एंड बट या फिर मैं कहूँ एड वेड करने की जरूरत नहीं, जितना आपके लिए सफिशिएंट है, कॉम्पिटिटिव लेवल तक मैं जा रहा हूँ यहाँ पे, तो आप लोग बिल्कुल अच्छे से इसको प्रॉपर वे में आपके पास में है और आप लोग इसको अभी केवल समझिए, इसको रटना नहीं है, समझना है चीज़ों को, कुछ कुछ फार्मूले हैं उनको आप ध्यान रखेंगे। और देन क्योंकि थ्योरेटिकल चैप्टर है इनऑर्गेनिक Chemistry का, ये जो है आपके पास में पी-ब्लॉक, ओके, जिसमें group 15 अपन ने स्टार्ट कर दिया, और group 15 का ये सारा का सारा इंट्रो जो है अपन ने देख लिया कि नाइट्रोजन है, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और क्या है, बिस्मिथ है। क्लियर हो गया? मेटल, मेटलॉइड और नॉन मेटल सभी जो एलिमेंट्स हैं इसमें प्रेजेंट हैं और इस तरह की इनकी कुछ इंपॉर्टेंट जो चीज़ें थी इनकी प्रेजेंस को भी अपन देख चुके हैं। क्लियर हो गया? गुड।
सब्सक्राइब करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes edutech, subscribe now.